दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में। नई शिक्षक भर्ती को लेकर जारी विज्ञापन, उसके आवेदन और उससे संबंधित तमाम जानकारियों के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती को लेकर जब कोई जानकारी निकलती है या कोई नई भर्ती का विज्ञापन निकाला जाता है तो आपको जानकारी मैं हमेशा देता हूं जिससे कि आप लोग उन भर्तियों के अंदर आवेदन कर सकें। अब ऐसे ही एक और भर्ती का विज्ञापन यहाँ से निकाला गया है और इस भर्ती को बताने का सबसे बड़ा जो मेरा मोटिव है वो ये है क्योंकि इसके अंदर वेतन काफ़ी अच्छा आपको देखने के लिए मिलेगा, लगभग पैंतालीस हज़ार। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। अच्छा, आपके मन में सवाल तो आया होगा कि सर पैंतालीस हज़ार वेतन कोई ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन कम भी नहीं है। और इस भर्ती के मुताबिक अगर हम बात करें तो पैंतालीस हज़ार वेतन काफ़ी ज़्यादा है। कैसे, चलिए समझते हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी मिलती रहे। शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर बात कर ली जाए वैकेंसी कहाँ से निकाली गई है, तो ये आप सभी के लिए वैकेंसी देखने के लिए मिलती है एकलव्य आदर्श आवासीय विद्यालयों के अंदर। इसके अंदर सभी अभ्यर्थी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। स्टार्टिंग में मैंने आपको एक बात बताई थी कि वेतन को लेकर, तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा एकलव्य आदर्श विद्यालयों के अंदर जो शिक्षक भर्ती निकाली गई है, इसमें जो आपको वेतन देखने के लिए मिल रहा है अंशकालीन को लेकर है। अंशकालीन का मतलब अगर आपको आसान भाषा में समझाना चाहूँ तो अतिथि शिक्षक जिसको हम कहते हैं, जिसको यहाँ पे ग्यारह महीने के आधार पर रखा जाता है और बाद में आपका कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू कर दिया जाता है। मान लीजिए अगर आप ग्यारह महीने के लिए यहाँ पढ़ाते हैं विद्यालयों के अंदर, तो यहाँ से पहली दो चीज़ें आपको मिलेंगी। पेमेंट के साथ साथ आपको अनुभव मिलेगा जिसको आप किसी भी भर्ती के अंदर दिखा सकते हैं। और दूसरी जो आपको चीज़ देखने के लिए मिलेगी वो यहाँ पे आप सभी के लिए पेमेंट के साथ अनुभव, और तीसरी जो चीज़ होगी वो यहाँ पे आपको शिक्षक भर्ती के अंदर रिलैक्सेशन देखने के लिए मिलेगा अगर एकलव्य आदर्श विद्यालयों के माध्यम से सरकारी शिक्षक भर्ती निकाली जाती है तो, क्योंकि उन भर्तियों के अंदर बैठने के तौर पे आपको रिलैक्सेशन भी मिलता है। अगर बात की जाए इस भर्ती को लेकर तो ये अतिथि शिक्षक देखने के लिए मिलेगी। इसके लिए फ्रेश अभ्यर्थी भी आवेदन कर सकते हैं। अब जैसे कि आपके सामने फॉर्म लिखा हुआ है तो निश्चित तौर पे आपके इसके आवेदन जो होंगे वो ऑफलाइन माध्यम से देखने के लिए मिलेंगे और यही वो प्रारूप होगा जो आप सभी को भर के लेकर के जाना पड़ेगा जहाँ पे आप सभी की नौकरी है। अब थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दे दूं, एकलव्य विद्यालय जो देखने के लिए मिलते हैं ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में आते हैं, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट इनको कहीं ना कहीं यहाँ पे गवर्न करती है। तो आप सभी जो नौकरी करेंगे वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में देखने के लिए मिलेगी, ठीक है ना। तो इस बात को आप सभी याद रखिएगा क्योंकि ये वैकेंसी स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में नहीं होती है, ये होती है सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में। लेकिन एकलव्य विद्यालय अलग-अलग राज्यों के अंदर स्कूल खुले हुए हैं और उनके अंदर शिक्षक भर्तियों के विज्ञापन निकाले जाते हैं। फिलहाल ये जो भर्ती का विज्ञापन निकाला गया है निकाला तो भारत सरकार के जनजाति कार्य मंत्रालय के द्वारा देखने के लिए मिला है, लेकिन आपकी जो नौकरी देखने के लिए मिलेगी वो यहाँ पे आपकी अलग राज्यों के अंदर होगी, जिसको लेकर नीचे भी जानकारी दी गई है। और ये आपकी शिक्षक भर्ती अतिथि शिक्षक के रूप में होगी, जिसको गेस्ट टीचर के नाम से जानते हैं। अब ये तो आपको पता चल गया कि आपकी वैकेंसी यहाँ पे देखने के लिए मिलने वाली संविदा आधारित एकलव्य आदर्श विद्यालयों के अंदर भर्ती होगी। कहाँ से विज्ञापन निकाला गया है तो ये आपको देखने के लिए मिलता है छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले के माध्यम से। यहाँ पे अगर बात की जाए वैकेंसीज के बारे में तो यहाँ कुल वैकेंसी के बारे में जानकारी दी गई है कि किस पोस्ट के लिए कितने कितने पद हैं और किस किस पोस्ट के अंदर किस किस विषय के अंदर यहाँ पे पदों की जानकारी आपको देखने के लिए मिल जाएगी, चाहे वो टीजीटी की हो, पीजीटी की हो या फिर छात्रावास अध्यक्ष की हो। ये तीन आपको यहाँ से अलग-अलग पद देखने के लिए मिलेंगे जिसके लिए आवेदन मांगे गए हैं। अब अलग-अलग पद हैं तो अलग-अलग योग्यताएं भी होंगी। यहाँ पे लिखा हुआ है कि दो पदों के लिए अनिवार्य शैक्षिक योग्यता आपको जो देखने के लिए मिलेगी, विज्ञापित पदों के लिए यहाँ बताई गई है कि 50% अंकों के साथ में एनसीईआरटी के रीजनल कॉलेज ऑफ एजुकेशन से संबंधित 4 साल का इंटीग्रेटेड कोर्स या फिर इसके संबंधित कोई भी यहाँ पे विषय विषय के साथ में 50% अंकों के साथ स्नातक की डिग्री अगर आपके पास है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। मतलब आपके पास ग्रेजुएशन है तो आप इसके लिए आवेदन कर लेंगे। अब यहाँ पे बताया गया है कि किस विषय के लिए अगर आप आवेदन करते हैं तो वही विषय आप सभी के स्नातक के अंदर मतलब कि ग्रेजुएशन के अंदर होना चाहिए, ठीक है। नीचे आप सभी को ये सारी जानकारी देखने के लिए मिल जाएगी, मैं आपको पढ़ करके नहीं बताऊंगा क्योंकि आपने TGT PGT में अगर पहले आवेदन किया तो आप जानते होंगे कि आप जिस भी विषय के लिए आवेदन करते हैं वो विषय आप सभी की ग्रेजुएशन के अंदर होना चाहिए और यहाँ पे लिखा भी हुआ है। इसी तरीके से नीचे थोड़ी सी जानकारी और देखने के लिए मिल जाएगी कि किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बीएड की या फिर इसके समकक्ष डिग्री आपके पास होनी चाहिए। तीसरी जानकारी आपको देखने के लिए मिलती है कि या तो आपने राज्य शिक्षक पात्रता परीक्षा पास कर रखा हो या फिर केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा पास कर रखा हो। मतलब या तो आपके पास एसटीईटी होना चाहिए, स्टेट का टेट, या फिर होना चाहिए सी टेट, तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। सेम अगर बात की जाए पीजीटी के बारे में तो 50% अंकों के साथ में आपके पास में पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए, जिसको हिंदी में स्नातकोत्तर कहते हैं, 50% अंकों के साथ। इसी तरीके से जब आप किसी विषय के लिए आवेदन करेंगे तो उस सब्जेक्ट के साथ आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया होना चाहिए, जो कि यहाँ पे बताया गया इन सभी अलग-अलग लाइनों के अंदर। जैसे कि अगर आप अंग्रेजी के लिए आवेदन करते हैं तो आपने अंग्रेजी साहित्य में पीजी की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, उपाधि होनी चाहिए, तो आप इसके लिए आवेदन कर लेंगे, ठीक है।
तो अगर आप किसी विषय के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो उस विषय के साथ में आपके पास स्नातक या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए टीजीटी और पीजीटी के लिए। अब थोड़ी सी बात और कर लेते हैं, ये आप सभी के सामने डिजायरेबल क्वालिफिकेशन देखने के लिए मिलती है, इसको भी चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। तीसरी आपको जो वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी वो यहाँ पे आएगी छात्रावास के लिए। छात्रावास अध्यक्षक की अगर बात की जाए तो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से न्यूनतम न्यूनतम अगर आपने स्नातक की डिग्री ली हुई है, जैसा कि मैंने थंबनेल में भी लिखा है कि अगर आपके पास सिर्फ ग्रेजुएशन है तो आप यहाँ पे इस पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब इस पद में जब आप आवेदन करेंगे तो आपके लिए क्या होनी चाहिए, सिर्फ ये होनी चाहिए। लेकिन मान लीजिए कुछ आपके पास एक्स्ट्रा है, जैसे कि मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से मनोविज्ञान में डिप्लोमा, स्नातक, स्नातकोत्तर या बीएड अगर आपके पास है या फिर इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं तो उसके बारे में जानकारी दी गई है। अगर हम बात करें आयु सीमा के बारे में तो लिखा हुआ है कि पीजीटी और टीजीटी के लिए 1 अप्रैल 2023 की स्थिति में 21 से लेकर 60 वर्ष के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। छात्रावास की अगर बात की जाए तो 26 से लेकर 45 वर्ष के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। सेवानिवृत्त की जानकारी लिखी हुई है कि पैंसठ वर्ष आपको अधिकतम आयु सीमा देखने के लिए मिलती है। अगर बात की जाए चयन प्रक्रिया के बारे में तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। चयन आपका जो होगा वो यहाँ पे 10 अंकों का आपका इंटरव्यू होगा और 90 नंबर आप सभी के जोड़े जाएंगे मेरिट के आधार पे और आपका यहाँ से चयन कर दिया जाएगा। चयन समिति के बारे में बताया गया है। इसी तरीके से योग्यता सूची किस तरीके से तैयार की जाएगी वो भी यहाँ पे लिखी हुई है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा कि 90% आपके देखने के लिए मिलेंगे, 50, 20 और 30 यहाँ पे पूरा का पूरा बताया गया है। इसी तरीके से जब हम थोड़ा सा और नीचे जाते हैं तो यहाँ पे टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए अलग-अलग न्यूनतम योग्यता स्नातक की बताई गई है। आप चाहें तो इनको पढ़ सकते हैं, मैंने आपको मेन मेन जानकारी बता दी है। अगर बात की जाए मानदेय के बारे में तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए आपको पैंतालीस हज़ार रुपये प्रति माह का जो मानदेय है वो देखने के लिए मिलेगा। टीजीटी के लिए 300 प्रति कालखंड के मान से, मतलब मान से अधिकतम जो होगा वो बयालीस हज़ार देखने के लिए मिलेगा और जो पीजीटी के लिए होगा वो यहाँ पर लगभग पैंतालीस हज़ार होगा। तो फिलहाल दोनों का मिलाकर पैंतालीस हज़ार के समथिंग हम कह सकते हैं। इसी तरीके से छात्रावास की अगर बात की जाए तो उनको यहाँ पे छत्तीस हज़ार रुपये का जो पेमेंट है वो देखने के लिए मिलेगा। बाकी अगर आप इसकी डिटेल पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे मैं इसको आपको शेयर करवा दूंगा, वहाँ से जाकर आप सभी इसको ले सकते हैं। आवेदन करने के लिए आप सभी को इन दोनों वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है। इन दोनों वेबसाइट पर जब आप जाएंगे तो वहीं पे आप सभी के लिए नोटिफिकेशन मिल जाएगा और वहीं से आप सभी इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आवेदन से संबंधित सारी जानकारी ले सकते हैं। आवेदन की जो अंतिम तारीख है वो 12 मई 2023 है, मतलब अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो 12 मई 2023 से पहले आवेदन कर लीजिएगा। फिलहाल आवेदन करने के लिए यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट्स के बारे में भी बताया गया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाए जाएंगे। चाहे अगर बात की जाए हाई स्कूल के बारे में, यहाँ पे जो फ्रेश अभ्यर्थी हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं और जो सेवानिवृत्त हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं। तो सभी के लिए यहाँ पे अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स के बारे में जानकारी दी गई है और इसी के साथ आपका फॉर्म भी लगाया गया है। ज़्यादा जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं और इससे संबंधित पूरी जानकारी लें और आवेदन प्रक्रिया को पूरा करके इस भर्ती के लिए आप बैठ सकते हैं। याद है इसके अंदर आपकी कोई परीक्षा नहीं होगी। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.